बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्यारे बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ सब्जेक्ट English पढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें हमने एक पोइम पढ़ी, the shadow पढ़ा इसमें हमने। तो आज हम इसको और आगे पढ़ेंगे। यहाँ तक हमने पढ़ा है इसको, आज हम यहाँ से यहाँ से हमें आज पढ़ना है। और आप बुक की तरफ देखो। He has not got a notion of how children ought to play and can only make a fool of me in every sort of way. He stays so close beside me, he is a coward, you can see. I had think it a shame to stick to nurse as that shadow sticks to me, sticks to me. तो बच्चों, <clears throat> जैसे कि मैंने पहले ही बोला है कि ये जो नज़म है ये रॉबर्ट लॉयस स्टीवनसन ने स्टीवनसन ने लिखी है, साये के मुतलिक लिखी है। तो बच्चों, he has not got a notion of how children ought to play. तो वो इसकी हरकत का ज़िक्र करते हैं, साया की हरकत का ज़िक्र करते हैं और कहते हैं कि इसको कोई ख्याल की ज़रूरत नहीं है। He stays so close besides me, he is a coward, you can see. I had think it a shame to stick to nurse as that shadow sticks to me. और वो इस तरह चपकता रहता है जिस तरह कोई डरपोक चिपकता है। Coward, he is coward to see. One morning very early before the sun was up, I rose and found the shining dew in every buttercup. Stevenson लिखते हैं कि एक सुबह उन्होंने पूरे चमकदार ने पौधे पर चमकदार शबनम के कतरे देखे, लेकिन I rose and found the shining dew on every buttercup, but my lazy little shadow, like an arrant sleeping head, had stayed at home behind me and was fast asleep in the bed. तो ये सुस्त और काहिल साया घर पर बिस्तर पर सोया रहा और इसने शबनम की खूबसूरती का मज़ा नहीं लिया, यानी सुबह के वक्त ये साया मौजूद नहीं था। He stayed at home behind me and was fast asleep in the bed. तो ये जो साया है इसने शबनम की खूबसूरती का मज़ा नहीं लिया है, यानी सुबह के वक्त वो साया सोता रहा, यानी कि साया मौजूद नहीं था। ठीक है बच्चों, हाँ, तो इसको याद रखना आप, आगे हम इसको और पढ़ेंगे। तो खुदा हाफ़िज़।